हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2020 से 2023 होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पेपर एट को कवर करेंगे। दोस्तों पेपर एट में सेक्शन फर्स्ट में जो सवाल पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा लैंग्वेज से। जो भी सवाल आएगा वो लैंग्वेज से ही संबंधित होंगे, इसीलिए सेक्शन फर्स्ट से आप लोग लैंग्वेज को बढ़िया से ज़रूर कवर कर लीजिएगा। एग्जाम में दो सवाल आएंगे, एक का आपको जवाब देना होगा और वो होगा पंद्रह मार्क्स का। इस बार के लिए यानी दो हज़ार तेईस एग्जाम के लिए आप केवल और केवल इन तीन क्वेश्चन को कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन यहीं से आ जाएंगे। अगर आपको लग रहा होगा कि ये तीन भी अधिक है तो आप केवल और केवल Grimm's law and Verner's law, इन दोनों लॉ को बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। इन दोनों में से कोई एक आएगा ही आएगा, ये चीज़ याद रखिएगा। और ये दोनों जो लॉ है ये लैंग्वेज से ही संबंधित है। इसी प्रकार से डायक्रोनिक एंड साइक्रोनिक लिंग्विस्टिक, ये भी लैंग्वेज से ही संबंधित सवाल है। और ये तो लैंग्वेज ही है कि लैंग्वेज क्या है और इसके चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स कौन है, इसको डिस्कस कीजिए। तो ये आप कीजिएगा सेक्शन फर्स्ट के लिए। अब हम आते हैं सेक्शन टू की ओर। सेक्शन टू में जो सवाल आएगा वो सवाल आपका आएगा फोनेटिक्स से, यानी फोनेटिक्स क्या है, इसके ब्रांचेस कौन-कौन है, तो ये बनेंगे। इसके अलावा सेक्शन टू में जितने भी सवाल बनेंगे वो सभी फोनेटिक्स से ही बनेंगे। फोनेटिक्स में जनरली आप क्या पढ़ोगे, आप पढ़ोगे वॉवल्स एंड कंसोनेंट्स, इनको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा, हर जगह इसका यूटिलाइज होगा सेक्शन टू में। जैसे स्पीच मैकेनिज्म हो गया, आप बोलते कैसे हो, उसका प्रोसेस क्या है, प्रक्रिया क्या है, वो होता है स्पीच मैकेनिज्म। इसी प्रकार से एक होता है सुपर सेगमेंटल फीचर्स। तो जनरली आप दो हज़ार तेईस एग्जाम के लिए सेक्शन टू के लिए इन्हीं तीन चार को बढ़िया से कर लीजिएगा। आपको लग रहा होगा कि ये चार क्वेश्चन है, बिल्कुल नहीं, ये जितने चारों देख रहे हो ये चारों फोनेटिक्स का ही पार्ट है। फोनेटिक्स को बढ़िया से कवर कर लोगे, वॉल्स कंसोनेंट्स को बढ़िया से कर लोगे, तो एक ही चीज़ है, हर जगह सेम चीज़ का यूटिलाइज आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे भी क्या होगा, दो सवाल आएंगे, एक का आपको जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। तो ये हो गया सेक्शन टू। अब सेक्शन थर्ड की ओर आते हैं। सेक्शन थर्ड में जो सवाल आएगा वो मॉर्फोलॉजी से आएगा। मॉर्फोलॉजी में सवाल इस प्रकार से आएगा कि मॉर्फोलॉजी का डेफिनेशन पूछेगा, इसके टाइप्स क्या-क्या हैं ये पूछेगा। इसके अलावा एक टीजी ग्रामर इसमें आता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, हर साल के लिए इंपॉर्टेंट होता है। मॉर्फोलॉजी एक अलग क्वेश्चन हो गया और टीजी ग्रामर एक अलग क्वेश्चन हो गया। टीजी ग्रामर को ही हम फुल फुल फॉर्म अगर उसका पूछोगे तो वो हो जाएगा और ट्रांसफॉर्मेशनल जनरेटिव ग्रामर, शॉर्ट में टीजी ग्रामर। और टीजी ग्रामर के अंदर ही आप पढ़ोगे phrase structure rules, surface structure and deep structure, basic patterns of English sentence. तो जनरली सेक्शन तीन, सेक्शन थर्ड में तीन ही सवाल है। एक हो गया मॉर्फोलॉजी, दूसरा हो गया टीजी ग्रामर, और टीजी ग्रामर में ही ये तीनों आ जाते हैं। बाद में कि एक हो गया बेसिक पैटर्न और पैटर्न्स ऑफ English सेंटेंसेस। ये तो बड़ा सिंपल है, कुछ है ही नहीं इसमें, एग्जाम्पल देते चलो आगे बढ़ते चलो। यहाँ पे भी एग्जाम में दो सवाल आएंगे, एक का आपको जवाब देना होगा और वो एक पंद्रह मार्क्स का होगा। तो ये हो गया सेक्शन थर्ड। अब सेक्शन फोर में आते हैं। सेक्शन फोर सबसे सिंपल है क्योंकि यहाँ पे छोटा छोटा सवाल आएगा। सिनोनिम क्या है, हाइपोनिम क्या है, होमोफोनी क्या है, होमोनमी क्या है, पॉलिशमी क्या है, होमोग्राफ होमोग्राफी क्या है, इन सब का डेफिनेशन पूछेगा। डेफिनेशन लिखो, एग्जाम्पल लिखो, बस हो गया। इसी प्रकार से semantic relations among the sentences, और ये जितने आप देख रहे हो synonym, antonyms, homonymy, polysemy, homography, ये सब सिमेंटिक्स के अंतर्गत ही आता है। तो एक क्वेश्चन हो गया सिमेंटिक्स और एक हो गया स्ट्रक्चरल एम्बिग्यूटी। केवल और केवल आप इन दो क्वेश्चन को सेक्शन फोर के लिए करोगे। Semantics relations among the sentence के अंदर ही ये सारा कुछ आएगा, इसलिए इसको हम एक ही क्वेश्चन मानेंगे। और दूसरा क्वेश्चन स्ट्रक्चरल एम्बिग्यूटी, यहाँ पे भी दो सवाल पूछा जाएगा, एक का जवाब देना होगा और वो पंद्रह मार्क्स का होगा। यहाँ पे जनरली सवाल किस प्रकार से आएगा, आपको दे देगा हाइपोनमी, होमोफोनी एंड होमोग्राफी, ये तीन दे देगा और आपको कहेगा कि इन तीनों के बीच डिफरेंस क्रिएट कीजिए, इन तीनों को एग्जाम्पल के साथ डिफाइन कीजिए। तो इस प्रकार से सवाल आएगा, बड़ा सिंपल सवाल आता है। तो ये हो गया चौथा सवाल। अब हम पांचवें सवाल की ओर चलते हैं। पांचवा सवाल बहुत सिंपल है। पांचवें सवाल में क्या होगा, आपके पास ढेरों ऑप्शन होगा, लेकिन उस ढेरों ऑप्शन में से आपको केवल और केवल चार का ही आंसर देना होगा और वो चारों पाँच पाँच मार्क्स करके होंगे, यानी बीस मार्क्स का होगा सेक्शन फाइव। चार सवाल का ही जवाब देना होगा और चारों पाँच पाँच मार्क्स करके होंगे, और पाँच मार्क्स करके होंगे तो वही एक, एक से डेढ़ पेज का ही आंसर आप लोग लिखिएगा और उसमें आप डेफिनेशन और एग्जाम्पल ही जनरली लिखोगे। और कौन-कौन इसके लिए कवर करोगे आप, dialect, syllable assimilation, IC analysis, error analysis, spelling and pronunciation, इनको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। एग्जाम में जो सवाल आएंगे और चार आपको जो बनाना रहेगा ना, उन चार में से यही सब आपको देखने को मिल जाएगा, इसलिए इसको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। तो ये हो गया सेक्शन फाइव। अब आते हैं सेक्शन सिक्स यानी लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे क्या होगा, आ, बड़ा सिंपल क्वेश्चन आएगा, लेकिन एक आपको फॉन्ट सीखना होगा। टोटल एग्जाम में पंद्रह सवाल दिए रहेंगे, पंद्रह में से आपको केवल दस का ही जवाब देना होगा और दसों दो दो मार्क्स करके होंगे, यानी बीस मार्क्स का ये सवाल होगा और छोटा सा सवाल होगा, वर्ड्स दिए रहेंगे और उसको आपको क्या करना होगा, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन वाले फॉन्ट में लिखना होगा। जैसे कि हॉर्स दे दिया, Examination दे दिया, यूनिवर्सिटी दे दिया, इस प्रकार से छोटा छोटा वर्ड्स रहेगा और उसको आपको क्या करना होगा, इस फॉन्ट में चेंज करना होगा। एक आपको इसके लिए फॉन्ट सीखना होगा फॉन्ट सीख जाओगे, ईजिली इसका आंसर आप दे दोगे। और इसके लिए मैं जो आपको दो वीडियो दिया हूँ और एक पीडीएफ दिया हूँ, इन तीनों चीज़ को बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। ये 20 मार्क्स विद इन 2 मिनट्स में ला सकते हो, क्योंकि कुछ यहाँ पे है ही नहीं, एक फॉन्ट है। जिस प्रकार से आप लड़का को क्या लिखते हो, बॉय, बी ओ वाई लिख दियो, हो गया। इसी प्रकार से बी ओ वाई रहेगा, उसको आप इस फॉन्ट में चेंज कर दो, बस आपको नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे नंबर कटने की संभावना नहीं होती है। लास्ट में बता दो दोस्तों, ऊपर जितने क्वेश्चन देखे हो ये सभी इस बार के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो भी सवाल एग्जाम में आएंगे इसी से ही आएंगे और इन सभी के आंसर का पीडीएफ हमारे पास है, अगर आपको चाहिए तो वो ले सकते हैं। ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, मैं आपको हर एक चीज़ अवेलेबल करा दूंगा, न केवल पेपर एट का बल्कि पार्ट थर्ड के चारों पेपर का हर एक चीज़ मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, चाहे क्वेश्चन बैंक हो, सिलेबस का पीडीएफ हो, क्लास नोट्स का पीडीएफ हो, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन का हो, पोएम टेक्स्ट का हो, ढेरों चीज़ मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, ढेरों वीडियोस भी आपको अवेलेबल करा दूंगा। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चन को आप बढ़िया से कर लीजिएगा, इस बार के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, सेक्शन फर्स्ट के लिए आप इनको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा, सेक्शन टू के लिए आप इनको बढ़िया से कवर कर लीजिएगा। इसी प्रकार से सेक्शन थर्ड के लिए आपको ये करना होगा, एक मॉर्फोलॉजी, एक टीजी ग्रामर और एक basic patterns of English sentences. इसी प्रकार से सेक्शन फोर में तो सिमेंटिक्स के अंदर ये सारा आ जाएगा और एक हो गया स्ट्रक्चरल एम्बिग्यूटी, तो इसको कर लीजिएगा। सेक्शन फाइव के लिए आप इन पाँच छः को कर लीजिएगा, चार का जवाब देना होता है, इजीली कर दोगे। इसके अलावा लास्ट क्वेश्चन जो है इसके लिए आपको फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन सीखना ही होगा, लास्ट वही ऑप्शन है, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। जो चाहोगे कि प्रीवियस ईयर कर लेते हैं तो सवाल मिल जाएगा, दो तीन मिल जाएगा, सवाल पूरा नहीं मिलेगा, तो इसके लिए ये कर लीजिएगा। बाद में जिसको कंटेंट चाहिए, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा या फिर इवनिंग में कॉल कीजिएगा। Thank you so much.